आपका समय हो चुका है एक मिट्री पुर्शतम रुपाला जी अप अंतिम वक्ता हैं इस विशेय पर बोलना नहीं चाहिए और अमिद्भाइशास जी को और वरमा जी को भधाइद देता हूँ दन्यवाद देता हूँ ग्रामिशन क्षित्र के और से मैं एक बात साजा करने के लिए इस August house में आपका समय लिया है, एक मिनिट ही लूँगा, हमारे गुजरात के सावरकाथा district में इडर नाम का एक गाउं है, तालुका प्लेश है, वहां आठ साल से नीचे की उमर के बच्चों की एक cooperative चल रही है, इस में आठ साल के नीचे के बच्चों की एक cooperative चल रही है, वह इस elder house में इस बच्चों की बात, इसलिए मुझे गरवपुर कहनी है सार, कि उनके पांस तो आईका स्त्रोथ होता ही नहीं है, तो वह पैसे कहां से निकालते हैं, तो वहां bank के करमचारी उसके घर में वह गला बच्चत bank का छोड़ाते हैं, उसके मामा, उसकी माशी, उस के फुफा जो आते हैं, और वो जो इनको गिफ्ट देते हैं, वो बच्चत bank में डाल देते हैं, और हर महिने bank के करमचारी उनके माबाब की उपस्थिती में, वो गला खोलते हैं, और उसमें से जो राशी मिलती है, उसको bank में deposit करते हैं, ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ क कि कॉपरेटिव का कितना बड़ा महत्व होगा, सर उसमें से एक बच्चे ने मंच पे आकर कहा, कि मैं मेडिकल में जाना चाहता हूँ, मगर मैं जब मेडिकल में जाओंगा, तो मेरी फीज के पैसे ये बाल गोपाल बैंक से मुझे मिलने वाले हैं, मुझे किसी की जरूरत आज इस सदन में मुझे बताना है, बाल गोपाल बैंक इडर का टोटल बच्चत संक्या, आज इनके पाँ सोला करोड रुपिये की बच्चत है, इतनी एक बड़ी अच्छी बात मुझे एक और आपरेटिव के महोल को यहां वर्मा जी ने इस विदेख लाकर कहा, तो मैंने कहा का आप से शेर करो आपने अनुपते दी, इसलिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, धन्यवाद मानी रुपाला जी, आपने बहुत महत्परों सुचना देश के साथ सेर की,